आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत सारा परतों वाला कुरकुरा चटपटा सा स्नैक, जिसे हम अरूबड़ी, पतेड़ी या रिक्वच भी कहते हैं। तो इसे मैंने अरबी के पत्ते से बनाकर तैयार किया है। तो इस वीडियो में मैं आपको जो भी टिप्स बताऊंगी आप उस तरह से बनाएंगे तो आपकी जो alu vadi है बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो इस वीडियो में मैंने दो तरह से इसे बनाया है, तो मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर कर रही हूँ इसमें दो तरह की Recipe आपको बनकर तैयार हो जाएगी और आप इसे दोनों तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए मैंने अरबी के पत्तों को धोकर सुखाकर एकदम साफ़ कर लिया है और अब मैं क्या ले रही हूँ कि इसे कुछ मसाले ले रही हूँ इसके साथ। तो मैंने ले लिया लहसुन, पांच हरी मिर्च और ये लिया है मैंने आम का अचार। आम का अचार मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इसमें ज़रूर डालें। तो अब मैं क्या करूँगी, तीनों को ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड कर ले रही हूँ। ये देखिए मैंने लहसुन, मिर्ची और अचार को अच्छे से पीस लिया है, दरदरा ही है, बहुत बारीक नहीं, बहुत फाइन पेस्ट नहीं है। अब मैं ले रही हूँ एक बाउल, इसमें मैं ले रही हूँ एक कप बेसन और इसके साथ ही मैं ले रही हूँ तीन चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा जब हम अरबी के इस पकौड़े में डालते हैं तो ये बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा सा बनकर तैयार होता है। तो आप चावल का आटा ज़रूर डालें। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अजवाइन, एक छोटी चम्मच। अजवाइन तो बहुत ज़रूरी होता है, इससे इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से हाथों से क्रश करके डालें तो इसकी खुशबू अच्छी आती है। और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और जो हमने अचार, लहसुन और मिर्ची को जो पीस कर रखा हुआ इसे ऐड कर ले रहे हैं। अब सभी को चलाते हुए हम मिक्स कर लेंगे। और मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप अरबी के पत्ते में आम का अचार ज़रूर डालें। आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं खटास के लिए, लेकिन आम का अचार डालेंगे ना तो उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका घोल तैयार करूँगी। और आम का अचार डालेंगे तो कभी-कभी क्या होता है कि अरबी के पत्ते से आपको पता है गले में खराश या इचनेस सी थोड़ी-थोड़ी होती है। तो जो आप आम का अचार डालेंगे ना तो इससे ये बिल्कुल भी नहीं होगी, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें और आम का अचार जो है वो बहुत ही टेस्टी और अच्छा इसमें फ्लेवर देता है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ कि इसको अच्छे से पानी से मैं घोल तैयार करूँगी। हमें इसे बहुत पतला घोल नहीं तैयार करना है, हमें गाढ़ा रखना है, नहीं तो अरबी के पत्ते पे लगाते टाइम ये परफेक्ट नहीं लगेगा, इधर उधर से बाहर निकलने लगेगा। तो देखिए मैंने इस तरह से इसको इतना गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लिया है। तो देखिए एकदम अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हमारा नेक्स्ट प्रोसीजर हम क्या करेंगे, इस तरह से प्लेट, थाली कुछ भी लीजिए, उस पर एक अरबी का पत्ता रखिए, इस तरह से उल्टे साइड से हमें पीछे से रखना है पलट के। और अब हम इस पर क्या करेंगे, जो हमने बेसन को घोल कर तैयार किया है तो इस पर इस तरह से फैलाएंगे अच्छे से। हमें इस पर एकदम अच्छे से चारों तरफ पत्तों पर एकदम फैलाना है।
देखिए मैं इस तरह से इसको लगा दी सभी पत्तों पर। और अब मैं क्या करूँगी कि ऊपर से इस पर और एक पत्ता चिपकाऊंगी। देखिए मैं इस तरह से इसके ऊपर एक और पत्ता लगा रही हूँ। तो आपको दो, तीन, चार आप जितने चाहें पत्तों वाला बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से पत्ता चिपकाने के बाद से फिर से इसके ऊपर हम बेसन का जो घोल बनाए हैं उसको लगाएंगे। फिर तीसरा पत्ता भी मैं चिपका रही हूँ और इसके ऊपर से फिर से हम सेम प्रोसीजर में वैसे ही बेसन लगाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे चार से पाँच पत्तों का बना के तैयार कर लिया है। तो अब क्या करेंगे कि मैं इसे रोल करूँगी। तो इसके लिए मैंने क्या करना है कि इसको दोनों साइड से पहले इस तरह से फोल्ड करके चिपका लेंगे। और ध्यान रखिए कि बेसन को हमें बहुत पतला नहीं करना है। अगर आप बेसन पतला कर देंगे तो ये अच्छे से चिपकेगा नहीं और बेसन बाहर निकलता जाएगा। तो जो बेसन की कंसिस्टेंसी मैंने दिखाई है, अगर आप उस तरह से बनाएंगे तो आपकी ये जो पतेड़ी है, alu vadi है, बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए अब इसको मैंने दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करते हुए अच्छे से टाइटली रोल करना है। हमें इसको ढीला लूज़ नहीं करना, ढीला नहीं करना, इसको एकदम टाइटली रोल करना है। तो उससे क्या होगा, जो अंदर की परतें हैं ना, तो एक के एक बार एकदम परफेक्ट बनी रहेंगी, वो खुलेंगी नहीं जब हम इसे पीसेस में कट करेंगे तो। तो देखिए मैंने इसे बनाकर इस तरह से तैयार कर लिया है। अब मैं इसे एक प्लेट में रख रही हूँ और इसी तरह से जो बाकी के बचे हुए पत्ते हैं मैंने सबको रोल करके तैयार कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि हमारा जो पहला प्रोसीजर है, तो हम क्या करेंगे कि इसे स्टीम करेंगे। जो स्नैक्स बनाया हमने ना, तो हम उसे स्टीम करके बनाएंगे। आप चाहें तो बिना स्टीम किए ही उसे कट करके और फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे स्टीम कर रही हूँ। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में पानी गर्म होने को रखा है और इसे मैं इस तरह से रख के ढक के छोड़ दे रही हूँ। और जो एक पत्ता मैंने, एक रोल जो है मैंने बचा लिया है, तो इसका हम क्या करेंगे कि ग्रेवी वाली सब्जी बनाएंगे, जो मैंने आपको स्टार्टिंग के वीडियो में दिखाया ग्रेवी वाली। तो इसके लिए अब क्या करेंगे कि इसे मैं छोटे-छोटे पीसेस में काट ले रही हूँ। देखिए इस तरह से मैं इसको चार से पाँच से छः पीसेस में काटूंगी। इतने हमें बहुत बारीक पीसेस नहीं करने हैं, हमें एक इंच तक मोटा पीस इसका रखना है। तो इस तरह से इस नाइफ़ की सहायता से इसे रगड़ कर, ऐसे डायरेक्ट ये नहीं कटेगा, डायरेक्ट काटेंगे तो जो इसमें बेसन है वो बाहर निकलने लगेगा और अच्छे से नहीं कटेगा, इसकी लेयर ख़राब हो जाएगी। तो आप नाइफ़ से इसको थोड़ा सा रगड़ते हुए काटिए। तो देखिए मैंने इसे अब अच्छे से काट लिया है और हम इसे क्या करेंगे कि फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए ले चलते हैं। देखिए मैंने गैस पे रखा है कढ़ाई और इस पर मैंने तीन से चार चम्मच ऑयल डाला है। हमें बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ऑयल ऑब्जॉर्ब नहीं करता है। तो देखिए अब मैं इसे एक एक करके कढ़ाई में डाल दे रही हूँ और हम क्या करेंगे कि इसे ढक कर और गैस का फ्लेम है जो हम मीडियम रखेंगे, लो मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और ढककर हम इसे स्टीम करेंगे। तो क्या होगा कि फ्राई करेंगे तो जो इसकी भाप से हो ना, वो पक भी जाएगा अंदर से और ये अच्छे से फ्राई भी हो जाएगा। तो देखिए एक से दो मिनट के बाद हम बीच में से इसे पलट लेंगे। तो मैं इस तरह से इसको पलट ले रही हूँ। इसी तरह से हमें दोनों साइड से क्या करना है कि फ्राई कर लेना है और हम ढक कर जब इसे फ्राई करेंगे ना तो जो स्टीम भाप बन के तैयार होता है तो इसे जो है अंदर तक एकदम पत्ते जो हैं वो पक जाएंगे। तो देखिए मैंने इसे पलट लिया है। अब मैं फिर से एक बार इसे ढक कर एक से दो मिनट के लिए रख रही हूँ और गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं करना है। तो देखिए अब ये दोनों साइड से फ्राई हो गया है, ये देखिए, और इस काफ़ी सॉफ्ट भी हो चुका है। तो अब हम इसे नहीं कवर करेंगे, इस तरह से उलटते पलटते हुए थोड़ा सा और फ्राई कर लेंगे ताकि बिल्कुल अच्छे से थोड़ा सा कुरकुरा सा हो जाए। देखिए और ये बिल्कुल अच्छे से अब फ्राई हो चुका है। तो अब मैं क्या करूँगी कि इसे मैं प्लेट में निकाल ले रही हूँ। देखिए दोनों साइड से एकदम परफेक्ट फ्राई हो चुका है। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। बारिश के मौसम में अरबी के पत्ते तो हर जगह मिलते हैं और ये ट्रेडिशनली बारिश के मौसम में ही ज़्यादातर लोग बनाते हैं क्योंकि पत्ते हर जगह अवेलेबल होते हैं। बाकी कई कई जगहों पे ऐसा होता है कि बारिश का मौसम ना रहे तो पत्ते नहीं मिलते। देखिए मैंने सभी निकाल लिया है। अब मैं इसी कढ़ाई में जो तेल बचा है तो उसमें मैं थोड़ा सा जीरा आधी छोटी चम्मच और दालचीनी का टुकड़ा और दो लौंग डाल ले रही हूँ। हम इसकी ग्रेवी बनाकर तैयार करेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो कटी हुई हरी मिर्च। मैंने बीच से इसको चीरा लगा के दो टुकड़े में फाड़ लिया है। और अब इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ एक कटा हुआ प्याज। अब मैं क्या करूँगी कि इसको चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। प्याज को हमें एकदम सॉफ्ट गोल्डन ब्राउन कर देना है, जिस तरह से हम सब्जियों में प्याज भूनते हैं उसी तरह से, क्योंकि हम इसकी ग्रेवी ही बना रहे हैं, सब्जी ही बना रहे हैं, तो हमारा सारा प्रोसीजर वो सब्जी वाला ही होगा। तो देखिए प्याज भून चुका है। अब मैं इसमें पिसे हुए टमाटर को ऐड कर रही हूँ। मैंने टमाटर को पीस कर रखा हुआ था। अब साथ में कुछ मसाले, स्वाद अनुसार नमक। नमक हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमने पत्तों में भी डाला हुआ है। एक छोटी चौथाई चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब हम सभी को चलाते हुए मसालों को अच्छे से भूनेंगे। देखिए इस तरह से हम मसाले को अच्छे से चलाते हुए भून ले रहे हैं। और जब तक हमारे मसाले भून रहे हैं तब तक हम क्या करेंगे कि हमने जो अरबी के पत्ते स्टीम करने को रखे हैं रोल, उसको भी चेक कर लेते हैं कि यह स्टीम हो चुका है कि नहीं। तो देखिए इसे हम चेक करते हैं। चेक करने के लिए मैंने लकड़ी की काटी ली है, आप नाइफ़ या स्पून कुछ भी ले लीजिए। और देखिए इस तरह से ये बिल्कुल परफेक्ट बाहर आ रहा है, इसमें बिल्कुल भी बेसन और चिपचिपा सा कुछ दिखाई नहीं दे रहा। तब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो अब मसाले भी देख लेते हैं, मसाले भी हमारे अच्छे से भून चुके हैं। थोड़ा सा चलाते हुए मैं इसे और भून ले रही हूँ। ये देखिए मसाले से अब क्या हो रहा है कि ऑयल रिलीज होने लगा है और मसाले जो है परफेक्ट भून चुके हैं। तो अब मैं इसमें पानी ऐड कर ले रही हूँ। पानी में इस गिलास से एक गिलास पानी ऐड कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है।
और इसे चलाते हुए मिक्स कर ले रही हूँ। और अब मैं इसमें क्या करूँगी कि जो हमने alu vadi फ्राई करके रखी हुई है तो हम उसमें ऐड कर लेंगे। देखिए एक एक करके मैंने सभी alu vadi को डाल दिया है। और अब इसे ढककर हम कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। गैस का फ्लेम हमें हाई मीडियम रखना है और इसे ढककर चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। चार से पाँच मिनट में जो होगा कि जो इसकी ग्रेवी है अच्छे से पतेड़ी में रिक्वच में ऑब्जॉर्व हो जाएगी और वो बिल्कुल सब्जी के जैसा बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये कितने अच्छे से पक चुकी है और जो ग्रेवी है वो बिल्कुल अच्छे से ऑब्जॉर्व हो चुकी है। मैं इसे चलाकर आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए हमारे जो पत्ते की सब्जी है बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। तो अब हमें इसे क्या करना है कि नहीं पकाना है और जो ग्रेवी है वो भी एकदम परफेक्ट है। तो अब गैस का फ्लेम मैं ऑफ़ कर ले रही हूँ और एक बाउल में मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ। ये देखिए ये कितनी परफेक्ट बनकर तैयार हुई है और सच मानिए कि आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगेगा कि हमने इसे अरबी के पत्ते से बनाया हुआ है और इसकी ग्रेवी जो है एकदम परफेक्ट दिखेगी। तो ये देखिए हमारी जो अरबी की पत्ती है, पतेड़ी की सब्जी है, वो बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो गई। तो अब इसे हम ढककर साइड में रख देते हैं और जो हमने स्टीम किए हुए रोल है पत्तों के उसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब क्या करेंगे कि हम इसे भी पीसेस में कट कर लेंगे। जैसे हमने पहले पीसेस कट किए थे वैसे ही सेम पीसेस इसको भी कट करने हैं, एक इंच तक मोटा रख के, और इसे इस तरह से चाकू से हमें रगड़ते हुए कट कर लेना है। तो देखिए इसकी जो परतें हैं कितनी परफेक्ट बनी हुई हैं और ये एकदम रोल रोल सा बन के तैयार हो गया है। तो देखिए इस तरह से मैं क्या कर रही हूँ कि दूसरा भी कट करके हमने तैयार कर लिया है। तो अब इसे हम क्या करेंगे कि फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने गैस पे पैन रखा हुआ है। अब मैं इसमें तीन से चार चम्मच ऑयल डाल रही हूँ। आप इसे चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, यानी डायरेक्ट बहुत सारा ऑयल डालकर उसे तल सकते हैं, पर मैं कम ऑयल में फ्राई कर रही हूँ। तो मैंने तीन से चार चम्मच ऑयल डाला है और मैं इसमें एक छोटी चम्मच मेथी दाना ले रही हूँ। मैं आपको ये बात बता दूँ कि जो मेथी दाना डालकर हम जब इस तरह से फ्राई करते हैं ना तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करिए। अगर आप मेथी दाना नहीं डालते होंगे तो फिर अगर कभी बनाइए तो ज़रूर डाल के ट्राई करिएगा कि इसका टेस्ट कैसा आता है। मुझे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए मैं इस तरह से सभी जो अपने रोल हैं उसको मैंने इस तरह से काटे हुए पीसेस को डाल दे रही हूँ और हम इसे क्या करेंगे कि उलटते पलटते हुए दोनों साइड से क्रिस्पी कर लेंगे। तो ये देखिए मैं इस तरह से इसको पलट ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये बारिश के मौसम का बहुत ही फेमस स्नैक्स है। बारिश के मौसम में जो अरबी के पत्ते मिलते हैं तो सभी घरों में ये ज़रूर बनाए जाते हैं। और ये देखिए अब हम क्या करना है कि इसे दोनों तरह से एकदम अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। तो उम्मीद है आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। और ये देखिए एकदम ये कुरकुरा सा फ्राई हो चुका है। तो अब हम इस क्या करेंगे कि इसे इस तरह से पलट लेंगे। अब ये देखिए अब इसका गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे क्योंकि अब अच्छे से फ्राई हो चुका है। मैं इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ।
देखिए हमारे जो अरबी के पत्ते की पतेड़ी रिक्वच alu vadi एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो चुकी है और ये बहुत ही क्रिस्पी और चटपटी सी बनती है। और देखिए इसकी लेयर देखिए, ये कितनी इसकी लेयर जो है तो एकदम परफेक्ट दिखाई दे रही है। आप चाहे तो इसको इजीली एकदम इस तरह से इसकी लेयर हटा सककर देख सकते हैं। देखिए कितना परफेक्ट इसका लेयर निकल रहा है।